प्रिये कुछ समय बीटने के बाद मैंने आपको खत लिखने का फैसला किया क्योंकि मैं खुद नहीं समझ पाया कि प्यार क्या था और कब खतम हो गया मेरा मानना है कि मुझे और अधिक जागरूप होना चाहिए ये संबब है कि मैं उस समय अत्या अधिक समवेदनशील था हाँ मानता हूँ कि मैंने एक बार प्यार के रिष्टे को नश्ट कर दिया दरसल मुझे नहीं पता था कि मैं कितना सक्षम हो आपकी नाराज़की और अपमान जनक बातों का जवाब देने के लिए मेरे लिए बेतर होता कि मैं अपनी कमजोरियों को स्विकार करता और प्रशन पूछ कर स्पष्टिकरन मानता आप पर लताड लगाता मैंने हाली में आप पर चिलाना बंद कर दिया लेकिन नुक्सान पहले ही हो चुका था और अच्चानक आपने मुझे से बात करना बंद कर दिया पर अपने हमेशा कुछ ऐसा रहा जिसने हमेशा मुझे अकर्शित किया आखिर में मुझे मैसूस हुआ कि वह और कोई नहीं आप ही हो मैं इस रिष्टे को खतम नहीं करना चाहता था पर मेरे पास और कोई चारा भी नहीं पर मुझे इसके लिए हमेशा खेद रहेगा